ओम साई राम। दोस्तों, चैनल में आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम GNM 1st year में कौन सी बुक्स यूज़ करनी चाहिए और कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं ये देखने वाले हैं। मुझे क्योंकि कमेंट आया था तो मैंने सोचा इस वीडियो को बनाना चाहिए, क्योंकि मुझे पहले भी काफ़ी कमेंट आ चुके हैं, यानी कि जो भी आपका कोर्स है उससे रिलेटेड बुक्स आप लोग पूछते रहते हो, काफ़ी स्टूडेंट्स ने पूछ लिया है, तो आज हम वही देखेंगे। सबसे पहले बुक्स बताने से पहले सब्जेक्ट भी आप देख लीजिए, समझ लीजिए, क्योंकि मैंने इनको डिवाइड किया है जैसे आपका पेपर होता है एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग मैंने इन सब्जेक्ट्स को लिखा है। तो जैसे आप, आपका जब अनाटमी का एग्ज़ाम होगा तो अनाटमी आपका पहला सब्जेक्ट है और microbiology दूसरा है। ये एक ही साथ इनका पेपर होता है। वैसे जो सब्जेक्ट्स हैं आपके टोटल जीएनएम में वो तो दस ग्यारह सब्जेक्ट बन जाते हैं अगर टोटल देखा जाए तो, लेकिन एग्ज़ाम आपके मेन जो होते हैं वो चार ही होते हैं और बाकी दो एग्ज़ाम आपके इंटरनल होते हैं, इंग्लिश और कंप्यूटर का। तो अनाटमी है, microbiology है, ठीक है। दूसरा आपका फंडामेंटल ऑफ nursing के साथ आपका फर्स्ट एड भी जुड़ जाता है। ये दोनों पेपर इकट्ठे होते हैं और मेन जो है फंडामेंटल ऑफ nursing है, लेकिन इसकी बुक जो है वो अलग अलग रहती है सभी की, सभी के नोट्स भी आप अलग अलग बनाते हो। अगला जो है वो Community health nursing है, इसी के साथ एनवायरमेंटल हाइजीन अलग से सब्जेक्ट है, health education and communication skills, skills लिख लेना आगे, तो ये एक अलग सब्जेक्ट है। न्यूट्रिशन आपका पूरा अलग सब्जेक्ट है और इसका सिलेबस काफ़ी होता है। फिर आपका साइकोलॉजी एक सब्जेक्ट है, sociology दूसरा, बिहेवियर साइंस इसको बोलते हैं हम, और साइकोलॉजी का काफ़ी सिलेबस रहता है, sociology थोड़ा कम होता है। तो ये आपके दो सब्जेक्ट यहाँ पे हो गए। तो टोटली वैसे ये दस सब्जेक्ट मैंने लिखे हैं यहाँ पे, नौ दस सब्जेक्ट हैं ये, और साथ में आपका एक इंग्लिश और कंप्यूटर भी रहता है। तो ये भी आपके सब्जेक्ट माने जाते हैं और ये भी आपको पढ़ने होते हैं, इनके भी नोट्स बनाने होते हैं। और अब क्योंकि आपने सारे ही सब्जेक्ट अपने देख लिए कि भाई ये ये GNM 1st year में हमारे सब्जेक्ट रहने वाले हैं, इसके बाद मैं आपको बुक्स भी बताऊंगी, ऑथर जो है उनके राइटर जो हैं उसके हिसाब से सही सही बुक्स भी आपको बताऊंगी, जो मैंने पढ़ी हैं वो भी आपको बताऊंगी। एंड फिर भी बुक्स के साथ मैं आपको एक चीज़, एक एडवाइस जो बहुत ज़रूरी है वो देना चाहती हूँ कि नोट्स सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं। बुक्स से भी ज़्यादा ज़रूरी जो है वो आपके हैंड रिटन नोट्स हैं जो आपको आपके एग्ज़ाम्स में और हमेशा ही काम आएंगे। तो हैंड रिटन नोट्स जब भी आप पढ़ते हो, GNM 1st year में हो, सेकेंड ईयर में हो, जिस भी ईयर में हो, नोट्स ज़रूर बनाइए और ये आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल है, बुक से भी ज़्यादा हेल्पफुल नोट्स होते हैं। चलिए अब हम बुक्स देखते हैं कि बुक्स कौन-कौन सी होनी चाहिए। दोस्तों anatomy and physiology के लिए मैंने रॉज एंड विल्सन की ये वाली बुक पढ़ी है, क्योंकि अब ये मेरे पास नहीं है, मैंने किसी को दी थी और मुझे वापस नहीं मिली, इसलिए मैंने बुक का कवर लगा दिया है, आप स्क्रीन पर देख सकते हो। ये इलेवेंथ एडिशन मैंने पढ़ा है और ये एक अच्छी बुक है, इससे आप फॉलो करके इससे अपने नोट्स, पर्सनल जो नोट्स बनाते हैं बच्चे वो भी बना सकते हो, और हम भी इसी में से नोट्स बनाते थे और टीचर्स हमें को थोड़ा सा गाइड कर देते थे। फ्रेंड्स मैं आपको ऐसे कोई भी बुक नहीं बता सकती क्योंकि जो मैंने पढ़ी होगी वही मैं आपको बता सकती हूँ, वही एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर कर सकती हूँ। तो ऐसे भी कुछ भी बता देना तो कोई ठीक नहीं रहेगा ना, इसलिए मैंने ये पढ़ी थी। ये थोड़ी कॉस्टली है, हज़ार से तो ज़्यादा की ही आएगी, और मैंने ये पढ़ी है इसलिए आप देख सकते हो। अगर आप लेना चाहते हो या किसी और से भी पूछ सकते हो, अपने टीचर से भी पूछ सकते हो।
microbiology में सी पी बावेजा की बुक हमने पढ़ी थी और ये फिफ्थ एडिशन ही हमने पढ़ा है। अब इसका सिक्स्थ एडिशन भी आया हुआ है, तो वो भी आप देख सकते हो और अपने टीचर से भी पूछ सकते हो कि कौन सी बुक बेस्ट रहती है अगर आप microbiology पढ़ना चाहते हो। ये तो सब्जेक्ट ही मेरा बहुत बेकार रहा है, मुझे कभी समझ ही नहीं आता था, तो कोई भी बुक मेरे को दे दो इसकी तो मुझे समझ में ही नहीं आता, तो बट मैंने ये सी पी बावेजा फॉलो करी है। फ्रेंड्स, टी एन ए आई की फंडामेंटल ऑफ nursing के लिए मैंने ये वाली बुक पढ़ी थी। मेरे पास थी नहीं ये बुक वैसे, लेकिन हम लाइब्रेरी से इशू करके इसको पढ़ लेते थे। और इसमें प्रोसीजर्स बहुत अच्छे से दिए हुए हैं, मतलब मैं क्या बताऊँ, सबसे मुझे इसका जो प्रोसीजर वगैरह है इस बुक में बहुत अच्छे से हैं सारे प्रोसीजर्स फंडामेंटल ऑफ nursing के। और प्रोसीजर्स के लिए तो मेरे को यही बुक सबसे अच्छी लगी। इसके अलावा हमने थ्योरी के लिए सिस्टर नैन्सी की बुक फॉलो की थी। फ्रेंड्स, ये दो बुक्स हैं जो मैंने फंडामेंटल ऑफ nursing के लिए फॉलो की थी। तो ये सिस्टर नैन्सी की है दोनों बुक्स, ये प्रोसीजर्स की है और ये थ्योरी वाली है। और थ्योरी की बुक तो मैंने बहुत पढ़ी है ये, और बहुत अच्छी बुक है ये सच में, आ, मतलब सब बहुत बेस्ट बुक लगी मुझे ये, और आप इसको बिल्कुल ले सकते हो, अच्छी बुक है थ्योरी के लिए सबसे अच्छी। ये बुक मैंने बहुत कम पढ़ी है प्रोसीजर्स की, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि मैंने टी एन ए आई प्रोसीजर्स के लिए ज़्यादा फॉलो किया है, तो इसलिए ये मैंने कम पढ़ा है। बट बुक ये भी अच्छी है। इसमें आपको ड्रेसिंग देखिए, फर्स्ट एड का भी थोड़ा इसमें आ जाता है, और ज़्यादा मैंने पढ़ी नहीं है सच में ये बुक, मैंने टी एन आई को ज़्यादा फॉलो किया था। चलिए फ्रेंड्स, अगला दिखाती हूँ। तो आपको बुक्स दिखाने के चक्कर में आज मेरी बुक्स भी खुल गई, लेकिन मैं आपको सच बता रही हूँ फ्रेंड्स, इन पे धूल जम चुकी थी, धूल जमी हुई थी जब मैंने इनको निकाला, अभी साफ़ किया है तो आपके लिए दिखाया है। फर्स्ट एड के लिए ये वाली बुक फॉलो की है माला गोस्वामी की, एंड ये वाले राइटर हैं इसके स्वप्ना। तो ये बुक भी बहुत अच्छी है फर्स्ट एड के लिए, बहुत ही अच्छी, क्योंकि फर्स्ट एड का जो एग्ज़ाम होता है आपका फंडामेंटल ऑफ nursing के साथ में होता है। और ये ज़्यादा बड़ी, बहुत ज़्यादा मोटी बुक नहीं है, बट इसमें सारा ड्रेसिंग बहुत अच्छे से बताया हुआ है, हर चीज़ का फर्स्ट एड इसमें है, यानी कि फर्स्ट एड कैसे कर सकते हैं किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन में। तो ये तो आपका होगा फंडामेंटल ऑफ nursing का, ये तीन बुक्स है मेरे पास, इनमें से आप ये ले सकते हो और ये ले सकते हो। नेक्स्ट साइकोलॉजी के लिए दोस्तों मैंने ये वाली बुक पढ़ी, साइकोलॉजी फॉर नर्सेज, और ये मिस्टर एफ बी खान की बुक हमने पढ़ी है। ये बुक ना, इसमें सारा सिलेबस तो नहीं है, जैसे बीएससी वाले के लिए तो ये बुक बिल्कुल ठीक नहीं है, ना ही पोस्ट बेसिक वालों के लिए, क्योंकि इसमें कम है, लेकिन जीएनएम के लिए ये बुक सही है। अगर आप जीएनएम वाले हो तो उस हिसाब से ये बुक सही है, क्योंकि इसमें कम सिलेबस है। इसके अलावा मैं ना आपको साइकोलॉजी की एक और बुक बताऊंगी, वो ज़्यादा बेटर रहेगी अगर आप वो वाली ले लेते हो तो, क्योंकि उसमें ज़्यादा सिलेबस है और वो बीएससी और पोस्ट बेसिक अगर आप, यानी कि क्या होता है ना कि जीएनएम के बाद हम पोस्ट बेसिक करना चाहते हैं, तो उस हिसाब से वो ज़्यादा सही रहेगी। उस बुक का नाम मैं आपको भी बताती हूँ, पहले ये देख लीजिए।
काफ़ी शॉर्ट है, यानी इसमें आपको दिख तो रहा होगा कि काफ़ी कुछ है, बट बहुत ही लिमिटेड सा है, एक्सप्लेन अच्छे से नहीं है, सिर्फ जीएनएम के लिए सही रहेगा, only for GNM. Friends, are Sreevani की ये वाली बुक साइकोलॉजी की बहुत अच्छी है, ये मैंने पढ़ी है, तो अभी मेरे पास नहीं है क्योंकि फ्रेंड से लेके पढ़ी थी मैंने ये। तो अगर आप पोस्ट बेसिक करना चाहते हो जीएनएम के बाद और बीएससी में हो तो ये बुक बहुत अच्छी है, क्योंकि इसमें जो सिलेबस है ना वो पूरा कवर होता है बीएससी और पोस्ट बेसिक का। जीएनएम के लिए वो वाली पुरानी वाली भी जो मैंने पहले दिखाई थी ना आपको बुक, वो वाली आप ले सकते हो जीएनएम के लिए। लेकिन अगर ये वाली लेते हो तो ये ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि अगर आप आगे पढ़ना चाहते हो, पोस्ट बेसिक करना चाहते हो, तो फिर आपको वो वाली बुक कम पड़ेगी, उसका सिलेबस कम पड़ जाएगा, सिलेबस उसमें पूरा नहीं है और लिमिटेड सा ही है सारा सिलेबस उसमें, इसलिए। फ्रेंड्स, ये है सोशोलॉजी जो जीएनएम के लिए बहुत अच्छी है, यानी कि जीएनएम के सिलेबस के हिसाब से प्रेम शर्मा मोदगिल की ये वाली बुक आ, मैंने पढ़ी हुई है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। बहुत अच्छी बुक है और ज़्यादा महंगी भी नहीं है ये, और मेरे पास है नहीं, मैंने अपनी फ्रेंड को दे दी थी ये बुक, और ना ही इसका पीडीएफ है। दोस्तों, अगर आप पीडीएफ फॉर्म में भी बुक्स चाहते हो कि आपको बुक्स मिले तो ये वाली तो नहीं मिलेगी मेरे ग्रुप में जो टेलीग्राम पे है, लेकिन और जैसे रॉडन विल्सन का अनाटमी है, माइक्रो है, साइकोलॉजी है, वो आपको मिल जाएगा। तो फिर आप ऐसा करना कि telegram group ज्वाइन कर लेना और वहाँ से पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड कर लेना, वहाँ से भी आप पढ़ सकते हो, देख सकते हो, यानी इन बुक्स को जो मैंने आपको दिखाई हैं उन बुक्स को आप देख सकते हो, वहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा कैसी बुक्स हैं। तो जीएनएम के लिए ही ये सही रहेगी अगर जीएनएम का बता रही हूँ इसलिए। और अगर आप बीएससी कर रहे हो, पोस्ट बेसिक नर्सिंग में हो, तो ये वाली बुक आप मत फॉलो करना, ठीक है, क्योंकि बहुत लिमिटेड है, बहुत ही पतली सी बुक है ये, और जीएनएम में जितना सिलेबस होता है बस उतना ही इसमें है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो सब्जेक्ट आता है फ्रेंड्स वो है Community health nursing. तो मैंने के पार्क की Community health nursing वाली बुक पढ़ी है, ये वाली सिक्स्थ एडिशन। इसमें काफ़ी कुछ मिल जाता है आपको, जैसे कि आपको इसमें मिल जाएगा पर्सनल हाइजीन, क्योंकि पर्सनल हाइजीन भी अब अलग से नोट्स बनाने पड़ते हैं, अलग से एक सब्जेक्ट की तरह हम लेते हैं इसको। एनवायरमेंटल हेल्थ मिल जाएगा, न्यूट्रिशन मिल जाएगा, तो इसमें आपको काफ़ी कुछ मिल जाएगा, जैसे कि आपके, क्योंकि ये जो है ना बिल्कुल अलग सब्जेक्ट्स हैं, तो वो भी आपको इसमें मिल रहे हैं। इसका भी पेपर आपका कम्युनिटी के साथ में ही होता है, तो ये भी हो गया एक। साथ में ये देखो न्यूट्रिशन के लिए मैंने ये वाली बुक पढ़ी है, शबनम महे इनका नाम है, और मसीह। तो ये बुक ना मैंने बहुत पढ़ी है और बहुत अच्छी है ये बुक सच में, ये आप ले सकते हो। जो भी बुक आप सही से मैं बता रही हूँ आपको कि भाई ले सकते हैं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग जो अच्छी हैं वो सच में मैं आपको बता रही हूँ सच में अच्छी हैं। ये बुक सच में बहुत अच्छी है, आप देख सकते हो इसमें निशान वगैरह भी लगे हुए हैं, और मैंने ये पढ़ी हुई बुक है मेरी, तो मुझे ये सच में पसंद आई है पर्सनली, तो आप मैं इसको रिकमेंड कर देती हूँ आपको।
कोई प्रमोशन नहीं हो रहा है बुक का, ये मैं अपनी तरफ से बता रही हूँ आपको कि सच में अच्छी बुक है। जो आपका एक सब्जेक्ट आता है कम्युनिटी के अंडर ही मैंने आपको बताया था, उसका नाम था health education and communication skills. तो उसमें जो आपका सिलेबस है ना, सिलेबस बनता है जो सिलेबस, हाँ जो बच्चे सिलेबस देखना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में देख लेना, वीडियो डाली हुई है पहले भी मैंने जीएनएम के फर्स्ट ईयर वालों का सिलेबस। तो इसमें आपको उस सिलेबस के अकॉर्डिंग काफ़ी चीज़ें मिल जाती हैं इस वाली बुक में। ये वाली जो बुक है Harvinder Kaur, educational method and media. जैसे कि एविएट्स हम पढ़ते हैं उसमें, तो एविएट्स का आपको काफ़ी कुछ मिल जाएगा, टीचिंग टीचिंग मेथड्स है ना। एविएट्स में जितनी भी चीज़ें आती हैं वो सारी इस बुक में है, एविएट का सारा कुछ है। आप एक कम्युनिकेशन सब्जेक्ट पढ़ते हो जिसमें एविएट्स का ही हम ज़्यादातर बहुत पढ़ते हैं एविएट से रिलेटेड, तो उसके हिसाब से ये बुक भी अच्छी लगी मुझे। और साथ में जो एनवायरमेंटल हाइजीन फ्रेंड्स एक सब्जेक्ट मैंने आपको बताया था शुरुआत में ही, तो उसके तो हम नोट्स बनाते थे, उसके लिए मैंने कोई बुक फॉलो नहीं करी, इसलिए मैं आपको ये दिखा रही थी एनवायरमेंटल हेल्थ। तो उसके लिए हमने कोई भी बुक नहीं फॉलो करी थी, सिर्फ नोट्स बनाए थे जो हमारे टीचर ने हमको दिए थे। लास्ट बट नॉट लीस्ट, क्योंकि ये भी आपके सब्जेक्ट है GNM 1st year के, और वो है general English for nursing, computer for nurses, मतलब दोनों ही नर्सेज के सब्जेक्ट हैं GNM 1st year में। हमारे को तो ये सेकेंड ईयर में था, पर आपको अब फर्स्ट ईयर में ही हो गया है, तो ऐसा नहीं है कि इनको छोड़ देना है, ये भी पढ़ने वाले सब्जेक्ट है, लेकिन हाँ मैंने बहुत कम पढ़ा है इसको, क्योंकि इनके इंटरनल एग्ज़ाम होते थे और बाकी तो एक्सटर्नल होते हैं, बाहर चेक के करने के लिए आपके जो पेपर होते हैं वो जाते हैं, एग्जामिनर चेक करते हैं दूसरे, बट ये इंटरनल होते हैं और इनको भी आपको थोड़ा फॉलो करना है। तो ये बुक बहुत बहुत कम पढ़ी है मैंने, तो इसके लिए मैं कोई भी एडवाइस नहीं करूँगी इन दोनों बुक्स के लिए कोई भी, लेकिन हाँ मेरे पास ये बुक्स हैं तो मैंने आपको दिखाने को सोचा कि दिखा देना चाहिए। आप देख सकते हो राइटर का नाम। तो ये थी फ्रेंड्स मेरी बुक्स। वीडियो से आपको आपके बुक्स की सिलेक्शन करने में थोड़ी भी हेल्प हुई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, अ, क्योंकि मैंने काफ़ी सोच कर ये वीडियो बनाई है, बहुत टाइम लगा कर बनाई है। अपने एक्सपीरियंस जो मुझे था इन बुक्स के साथ में वो मैंने आपके साथ शेयर किया है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करना फ्रेंड्स। आशा करती हूँ आपने ध्यान से इनको सुना होगा, क्योंकि अगर आपने सुना होगा तो आपको बुक सिलेक्शन करने में मदद मिलेगी, क्योंकि मैंने बताया है वीडियो में कि कौन सी बुक आप बिल्कुल डेफिनेटली ले सकते हो। चलिए, thank you so much for watching.